HARYANA POLICE CONSTABLE एग्ज़ाम के लिए हम लोग करेंगे HARYANA SAMANYA GYAN के क्वेश्चंस, जो कि आपका रिवीजन पार्ट होगा। अभी तक कि हम लोगों ने जितना भी करा है उन सब का रिवीजन करेंगे। तो ये पहला पार्ट होगा जिसमें हम लोग हंड्रेड क्वेश्चंस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किसका या किनका बौद्ध ग्रंथ दिव्यावदान में उल्लेख दिया गया है? तो ये होगा ऑप्शन सी, ए तथा बी दोनों। ए हो जाएगा रोहतक, बी हो जाएगा अग्रोहा। अगला है चौधरी देवीलाल का जो जन्म है वो किस जिले में हुआ था? तो ये हुआ था ऑप्शन डी, सिरसा जिले में। नेक्स्ट है, नेत्रदान को प्रोत्साहित करने के लिए कौन सी योजना जो है वो शुरू की गई है? ऑप्शन बी, नेहरू दृष्टि योजना। निम्न में से कौन सा पुरस्कार साहित्य से संबंधित नहीं है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, भाई संतोष सिंह पुरस्कार। और बाकी के तीन सही हो जाएंगे, जैसे कि वो संबंधित हैं साहित्य से संबंधित, जैसे कि पहला है महर्षि वेद व्यास पुरस्कार, बाबू बाल मुकुंद पुरस्कार और पंडित लक्ष्मी चंद्र पुरस्कार। ये तीनों क्या हैं? साहित्य से संबंधित पुरस्कार हैं। अगला है पृथक राज्य के रूप में हरियाणा की प्रथम जो जनगणना है ये कब हुई थी? तो ये हुई थी ऑप्शन बी उन्नीस सौ इकहत्तर में। राज्य शहरी स्वास्थ्य मिशन प्रारंभ करने वाला हरियाणा भारत का कौन सा राज्य है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा प्रथम। चौधरी बंसीलाल विश्वविद्यालय जो है वो कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन डी भिवानी। वर्ष दो हज़ार एक से ग्यारह के दशक में हरियाणा की साक्षरता दर में कितनी वृद्धि हुई है? तो ये हुई है ऑप्शन बी eight point seven zero percent. अगला है बारह बाट होना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? तो बारह बाट होना मुहावरे का अर्थ होता है ऑप्शन सी नष्ट होना। निम्न में से कौन सा कथन जो है वो असत्य है? गलत वाला बताना है। तो ऑप्शन डी, बाकी के तीन सही हैं, जैसे कि पहला है महोत्पात की संख्या सोलह है, दूरनिर्मित की संख्या तीन है और उपलिंग की संख्या ट्वेंटी है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? तो सही वाला बताना है। ऑप्शन डी सारे सही हैं, जैसे कि लगता बुद्धो माता का मेला लगता है मार्च में, शाह चोखा खोरी का मेला लगता है अप्रैल मई में और शिवजी का मेला लगता है फरवरी माह में।
करनाल के तरावड़ी में कौन सा मेला लगता है? तो ऑप्शन ए परासर का मेला लगता है। राज्य में कौन से नृत्य को बसंत ऋतु के आगमन पर किया जाता है? तो ऑप्शन बी डफ नृत्य को। राज्य का कौन सा जिला संपूर्ण देश में अपने सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो ऑप्शन सी करनाल। अगला है केरू जो है वो किस जिले का खंड है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा भिवानी। नेक्स्ट है प्रसिद्ध कर्ण झील जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है ऑप्शन सी करनाल में। Railway carriage and wagon workshop जो है वो कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए यमुनानगर में। हरियाणा का बीसवां जिला जो है वो गाइस कौन सा है? तो हरियाणा का बीसवां जिला है ऑप्शन ए मेवात। कौन सा है? मेवात। हरियाणा में तीसरी बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ? तो ऑप्शन बी हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में। हरियाणा तिलक समाचार पत्र वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में किस भाषा में निकाला गया था? तो ये निकाला गया था ऑप्शन ए उर्दू में। अगला क्वेश्चन है, किस पुराण की कथा के अनुसार राजा कुरु ने द्वैतवन में हल चलाकर कुरुक्षेत्र को आबाद किया था? तो ऑप्शन बी हो जाएगा वामन पुराण। दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला अंतिम हिंदू शासक हेमू, जिसको कहते हैं हेमचंद्र, किस नगर का मूल निवासी था? तो ये था ऑप्शन सी रेवाड़ी का। ऑपरेशन मुस्कान किसके लिए काम करता है? तो ये काम करता है ऑप्शन बी गुमशुदा बच्चों की तलाश के लिए। दीनबंधु छोटूराम तापीय विद्युत परियोजना निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी यमुनानगर में। किस वर्ष राज्य के प्रत्येक गांव का विद्युतीकरण कर दिया गया? तो ऑप्शन बी वर्ष 1970। हरियाणा विशेष आर्थिक क्षेत्र की श्रेणी में किस वर्ष आया? तो ऑप्शन सी वर्ष 2007 2007। जिला महेंद्रगढ़ में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? ऑप्शन डी ये सभी, चूना पत्थर भी पाया जाता है, मैग्नीज भी पाया जाता है और तांबा भी पाया जाता है। तांबे एवं पीतल के बर्तनों हेतु कौन सा जिला जो है वो प्रसिद्ध है?
तो ऑप्शन ए रेवाड़ी। राज्य का कौन सा जिला कपास उत्पादन में अग्रणी है? तो ऑप्शन ए सिरसा जिला। राज्य के किन जिलों को संयुक्त रूप से धान का कटोरा कहा जाता है? तो ऑप्शन सी कैथल को, कुरुक्षेत्र को, करनाल और जींद को, इन चारों को कहा जाता है। क्वेश्चन है, हरियाणा में ग्रीनिंग ऑफ हरियाणा नामक वृक्षारोपण की व्यापक योजना जो है वो कब शुरू की गई? तो ये शुरू की गई ऑप्शन डी वर्ष उन्नीस सौ नवासी से नब्बे में। राज्य में रेड जंगल फाउल प्रजनन केंद्र जो है वो कहाँ पर स्थित है? इसका क्या होगा? तो इसका हो जाएगा अंबाला छावनी में। तो ये ऑप्शन थोड़े से गलत हैं, तो इसका होगा अंबाला छावनी। निम्न में से कौन सी नदी मुलाना के समीप मारकंडा नदी में मिलती है? तो ऑप्शन बी टांगरी नदी। अगला है डॉक्टर व्लादिमीर ने डॉक्टर व्लादिमीर ने जलवायु विभाजन में किस जलवायु को स्थान नहीं दिया? तो ऑप्शन सी ग्रीष्म मरुस्थलीय जलवायु को। हरियाणा के किस जिले में लाल चेस्टनट मृदा पाई जाती है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा यमुनानगर में। हरियाणा में किस स्थान से नवपाषाण युगीन कृषक बस्तियों के प्रमाण मिले हैं? तो ऑप्शन ए सीसवाल। महाभारत में नगो नकुल द्वारा जीते गए किन क्षेत्रों का उल्लेख है? तो ऑप्शन ए रोहतक और सिरसा। अगला है हरियाणा में महेंद्रगढ़ किसके लिए प्रख्यात है? तो ऑप्शन ए लाख की चूड़ियों के लिए। हरियाणा का कौन सा जिला किसी भी राष्ट्रीय राजमार्ग से नहीं जुड़ा है? तो ऑप्शन बी यमुनानगर। संदेश नामक समाचार पत्र निकाला था तो ऑप्शन ए पंडित नेकीराम शर्मा ने। क्वेश्चन है, कहाँ से प्राप्त सिक्कों से पता चलता है कि प्राचीन काल में हिसार क्षेत्र में अग्र गणराज्य है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा ए और बी दोनों, बरवाला और अग्रोहा। हिसार एवं हांसी के किस सेना नायक ने हांसी का दुर्ग जीता था? तो ऑप्शन बी जाटवा। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन हरियाणा में सारथी शुरू किया गया था। इसमें किस जिले के तीन खंडों को शामिल किया गया था? तो ऑप्शन ए झज्जर।
अगला है संस्कृत अकादमी प्रतिवर्ष एक संस्कृत विद्वान को कौन सा पुरस्कार प्रदान करती है? कमेंट करके बताएं। इसका हो जाएगा ऑप्शन ए महर्षि वाल्मीकि पुरस्कार। निम्न में से कौन सा जो कथन है वो गलत है? तो ऑप्शन बी, बाकी के तीन सही हो जाएंगे, जिसमें पहला है वर्ष 2001 से 11 के दौरान गुरुग्राम की जनसंख्या में सर्वाधिक वृद्धि हुई, और सी है वर्ष 2001 से 11 के दौरान झज्जर की जनसंख्या में न्यूनतम वृद्धि हुई, और डी है हरियाणा में फरीदाबाद जिले का जनसंख्या घनत्व जो है वो सर्वाधिक है। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय का पोस्ट ग्रेजुएट क्षेत्रीय केंद्र किस जिले में स्थापित किया गया है? तो ऑप्शन डी जींद। अगला है साए अपने अपने उपन्यास के लेखक का नाम क्या है? तो ऑप्शन डी राजकुमार निजात। संस्कृत साहित्य के ग्रंथों में शामिल नहीं है तो ऑप्शन बी बनारसी विलास। कौन सी सदी को हरियाणा में संत संप्रदाय का स्वर्ण काल माना जाता है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा 18वीं सदी को। राज्य की शासकीय भाषा जो है वो कौन सी है? तो वो है ऑप्शन बी हिंदी। अगला है प्रसिद्ध पर्यटन झील दमदमा झील राज्य के किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन ए गुरुग्राम। अदिति मंदिर किस जिले का मंदिर है? तो ये है ऑप्शन डी करनाल। कड़ुल्ला आभूषण को कहाँ पहना जाता है? तो ऑप्शन ए टाड या कह सकते हैं बाजू में पहना जाता है। सैनिक फैशन की पगड़ी को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा साफा कहा जाता है। निम्न में से किस बाघ यंत्र को जोगियों ने प्रसिद्धि प्राप्त करवाई? तो ऑप्शन सी सारंगी। और निम्न में से कौन सा कथन जो है वो गलत है? तो ऑप्शन सी, बाकी के तीन सही हो जाएंगे, जिसमें पहला है रतबाई नृत्य मेवाती क्षेत्र का सुप्रसिद्ध नृत्य है, और बी है खेड़ा नृत्य गम या दुख में किया जाता है, और डी है घोड़ी नृत्य का आयोजन शादी के अवसर पर किया जाता है। अंबाला की स्थापना निम्न में से किसने की? तो ये की थी ऑप्शन ए अम्बा ने। अगला है रोहतक जिले की स्थापना जो है ये कब हुई? तो ऑप्शन बी एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ।
अगला है ठाकुर द्वारा ठाकुर द्वारा कहाँ का प्रमुख पर्यटन स्थल है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा झज्जर। फतेहाबाद का प्रमुख रेलवे स्टेशन जो है वो कौन सा है? तो ऑप्शन बी जाखल। अगला क्वेश्चन बनता है, किस आयोग के एक सदस्य ने चंडीगढ़ सहित खरड़ तहसील को हरियाणा में शामिल करने के विरुद्ध मत प्रकट किया? तो ऑप्शन सी हो जाएगा जेसी शाह आयोग। विजयानंद मासिक पत्रिका जो है वो किसने निकाला? तो ऑप्शन सी आत्माराम जैन ने। निम्न में से कौन सा कथन जो है असत्य है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, बाकी के ऊपर वाले तीन सही हैं, जिसमें पहला है हिसार दूरदर्शन केंद्र का उद्घाटन तत्कालीन सूचना एवं प्रसारण मंत्री सुषमा स्वराज ने किया था और वर्ष 1956 में आत्माराम जैन ने अंबाला से विजयानंद नामक मासिक पत्र निकाला था। और सी है आपका हरिगंधा हरियाणा साहित्य अकादमी की मुख्य मुख्य पत्रिका है और डी वाला आपका गलत था। राज्य का सबसे पुराना आकाशवाणी केंद्र कहाँ है? तो ऑप्शन है रोहतक। रेवाड़ी जिले का कौन सा उद्योग संपूर्ण भारत में प्रसिद्ध है? तो ऑप्शन डी उपयुक्त सभी, जिसमें पहला है तिल्ला ज्योति उद्योग, बी है पीतल बर्तन उद्योग, सी है Hero my motorcycle factory. Saraswati sugar mill किस जिले में है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा यमुनानगर। निम्नलिखित में से कौन हरियाणा की प्रमुख फसल जो है वो नहीं है? तो ऑप्शन सी, बाकी के तीन है जैसे कि गेहूं, चावल और मक्का। किस जिले के सर्वाधिक भौगोलिक क्षेत्रफल पर वन पाए जाते हैं? तो ऑप्शन डी इसका हो जाएगा ऑप्शन बी भिवानी। निम्न में से किस जिले में कलेसर वन्यजीव अभयारण्य जो है वो स्थित है? तो ऑप्शन डी यमुनानगर। हरियाणा में जुलाई से सितंबर महीने के मध्य किन पवनों द्वारा वर्षा होती है? तो ऑप्शन डी दक्षिणी पूर्वी मानसूनी पवन। निम्न में से कौन सी मृदा को हरियाणा में घर एवं कांगी कहा जाता है? ऑप्शन बी गिरिपादीय मृदाएं। नित्यबाही नदी कौन सी है? तो ऑप्शन ए यमुना नदी। और भटियाना भौगोलिक क्षेत्र में कौन सा जिला सम्मिलित है? तो ऑप्शन ए फतेहाबाद।
हरियाणा राज्य का क्षेत्रफल जो है वो कितना है? ऑप्शन बी चौवालीस हज़ार दो सौ बारह, चौवालीस हज़ार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर, किलोमीटर स्क्वायर भी कह सकते हैं। अरावली की श्रेणियां हरियाणा के किस भाग में स्थित हैं? तो ऑप्शन डी पश्चिमी भाग। स्वदेशी आंदोलन का प्रचार करने 15 अक्टूबर 1921 को कौन सा नेता रोहतक गया? तो ये और भी दोनों, मदन मोहन मालवीय और मोहम्मद अली। कहाँ की तहसीलदारी छोड़कर हीरा सिंह चिनारिया ने प्रजामंडल आंदोलन का नेतृत्व किया? तो जींद रियासत। कहाँ की नगर पालिका ने प्रस्ताव पारित कर प्रिंस ऑफ वेल्स के आगमन का बहिष्कार किया? तो ऑप्शन बी रोहतक। रणजीत सिंह ने किसे शरण देने की अपेक्षा उस शासक को पकड़कर अंग्रेजों को सौंप दिया? तो ऑप्शन सी लाहौर। अगला है सुमेलित करना है कोड के माध्यम से। इसका देखिए क्या होगा, थोड़ा सा छोटा करते हैं। इसका देखिए पहला है पैराकीट, पैराकीट का हो जाएगा कुरुक्षेत्र। फिर है समा, इसका हो जाएगा गुड़गांव। मोरनी हिल्स कहाँ है? अम्बाला। गौरैया कहाँ हो जाएगा? बहादुरगढ़। क्वेश्चन गाइस बनता है, हरियाणा के एक सैंधव स्थल से एक मुद्रा प्राप्त हुई है जिस पर विचित्र पशु अंकित है, जिसका धड़ सिंह की तरह एवं सींग बैल की तरह है। यह स्थल जो है वो कौन सा है? तो बनावली। पंजाब उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किए जाने वाले प्रथम भारतीय थे? तो ऑप्शन ए सर शादी लाल। इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना हरियाणा के किस जिले में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में लागू की गई थी? तो ऑप्शन ए पंचकुला। मुरथल हरियाणा राज्य के किस जिले का एक खंड है? तो ऑप्शन बी सोनीपत। हरियाणा में गर्मी का मौसम कब से होता है? तो अप्रैल से जून। निम्न में से किसे स्वर सम्राट की उपाधि प्राप्त हुई है? तो पंडित जसराज। धनबाग के अंतर्गत आते हैं तो ऑप्शन ए झांझ और मजीरा। किस प्रसिद्ध कलाकार को हरियाणा का शेक्सपियर या कालिदास कहा जाता है? तो इसका क्या होगा? Option A Pandit Lakhmi Chandra.
मेवात के नूह तथा फिरोजपुर झिरका क्षेत्रों में लोकप्रिय नृत्य है। तो ऑप्शन ए रतवाई नृत्य। मुंगीपा का मेला किस जिले में लगता है? तो ऑप्शन बी भिवानी। निम्नलिखित में से कौन सा अपशकुन है? तो ऑप्शन बी भैंस पर सवार ग्वाले का दर्शन। कहाँ के पवित्र सरोवर में पृथ्वी के अड़सठ तीर्थों की क्रांति एवं शक्ति निहित है? तो ऑप्शन बी हटकेश्वर। नील क्रांति कृष्णा डैम कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन सी कुरुक्षेत्र। विष्णु सहस्त्रनाम किसकी कृति है? तो ऑप्शन बी सत्यमेव वशिष्ठ। चित्रबोधिनी नामक टीका जो है किसने लिखी? तो पंडित हरिपुण्य। एडुसेट प्रोजेक्ट किससे संबंधित है? तो ऑप्शन बी सैटेलाइट द्वारा शिक्षा देने हेतु। केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन ए हिसार में स्थित है। कहाँ पर है? हिसार। राज्य सरकार द्वारा ब्लड बैंकों में किसकी जांच अनिवार्य कर दी गई है? तो option C hepatitis C. Kasturba Gandhi Vidyalaya Yojana का मुख्य लाभार्थी है तो बालिका वर्ग। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, हरियाणा की औरतें सोने से बने हुए गहने पुरली को कहाँ पहनती हैं? तो ऑप्शन सी हो जाएगा नाक। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।